नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अनिश्चितकालीन धनबाद बंद वापस, डीसी एसएसपी से वार्ता के बाद फैसला। धनबाद में व्यापारियों पर हो रहे हमले के विरोध में सभी चैम्बर ने मिलकर अनिश्चितकालीन बंद बुलाया और पहले दिन अभूतपूर्व हड़ताल रहा। दिन भर सारी दुकानें बंद रही, पूरा कारोबार ठप हो गया। शाम को उपायुक्त और सीनियर एसपी ने चैम्बर के अधिकारियों के साथ बैठक की और उनसे आग्रह किया कि वे बंद वापस ले। लंबी बैठक के बाद चैम्बर ने बंद वापस ले लिया है, यानी आज से धनबाद के सभी बाजार खुल जाएंगे। बता दें, जनजीवन सामान्य हो जाएगा। व्यवसायी और चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अधिकारियों के साथ हुई बैठक में धनबाद के उपायुक्त वरुण रंजन ने बताया है कि पुलिस की लगातार हो रही कार्रवाई से उन्हें अवगत कराया गया। पुलिस आगे भी कई मोर्चे पर कार्रवाई करेगी। हम आने वाले समय में अपराध को खत्म करने के लिए काम कर रहे हैं और कई और विषय थे जिन पर चर्चा हुई। जिले में कानून व्यवस्था को सुदृढ़ बनाने पर हम कार्रवाई कर रहे हैं। उनके साथ कुछ एसओपी साझा किया गया और कहा गया है कि अगर उनके पास कोई जानकारी है तो उसे प्रशासन के साथ साझा करे। छात्र हुए गोलबंद, राज्य सरकार के खिलाफ नारेबाजी। हजारीबाग के गांधी मैदान में बुधवार को विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षा में बैठने वाले छात्रों ने विरोध प्रदर्शन किया। साथ ही ऐलान किया है कि तीन नवंबर को राजभवन के सामने पूरे राज्य भर के विद्यार्थी पहुंचकर विशाल धरना देंगे। छात्रों ने सरकार पर आरोप लगाया है कि हाल में जितनी भी परीक्षाएं हुई हैं उनमें धांधली की गई है और सीटों को बेच दिया गया। इनमें जेई से लेकर नगर निगम तक की परीक्षा शामिल है। छात्रों का यह भी कहना है कि निर्धारित समय में भी परीक्षा नहीं ली जा रही और डेट पर डेट बढ़ाया जा रहा है। 2015 में जो फॉर्म भरा गया था वह परीक्षा आज तक नहीं ली गई। जिस परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है उसमें भी अनियमितताएं हो रही है। छात्रों ने जेएसएससी से आयोजित नगरपालिका अंतर्गत विभिन्न पदों की परीक्षा पर भी सवाल खड़ा किया। छात्रों का कहना है कि परीक्षा के पहले ही प्रश्न पत्र लीक हो चुका था, मोटी रकम देकर सीट बेच दिए गए हैं। झारखंडी हक अधिकारों की लड़ाई में साथ दे जयराम महतो। झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति हजारीबाग जिला के तत्वाधान में साठ चालीस नई चलतो लेकर बदलाव संकल्प महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जयराम महतो ने बुधवार को बरकट्टा प्रखंड के कपका बाजार मैदान में कहा है कि झारखंडी हक अधिकारों की लड़ाई में साथ दे। देर शाम तक उसको सुनने के लिए युवाओं की टोली डटी रही। उन्होंने युवाओं में जोश भरते हुए कहा है कि युवा शक्ति राष्ट्र शक्ति होती है और जिस दिन वह चाह ले उसी दिन सत्ता पलट सकती है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand के स्थानीय नियोजन, पुनर्वास और ओबीसी आरक्षण एक मसला है, सरकार को इससे गंभीरता से विचार कर नीति बनाना चाहिए।
किसानों को 90 प्रतिशत अनुदान पर सरकार देगी बीज। लगातार दूसरे साल भी सुखाड़ की मार झेल रहे राज्य के किसानों के लिए राहत भरी खबर है। सरकार 90 प्रतिशत अनुदान पर रबी का बीज उपलब्ध कराने की तैयारी कर रही है। इसको लेकर निदेशालय के स्तर से अनुदान का प्रस्ताव कृषि विभाग को भेज दिया गया है। इस प्रस्ताव पर वित्त विभाग की अनुमति मिलते ही इसे कैबिनेट में भी भेजा जाएगा। हालाँकि किसानों की मांग को देखते हुए गेहूँ, मसूर और सरसों के बीज की आपूर्ति के लिए राष्ट्रीय बीज निगम को निर्देशित कर दिया गया है। उम्मीद जताई जा रही है कि दो सप्ताह में किसानों को बीज मिलना भी प्रारंभ हो जाएगा। इधर बीज पर 90 प्रतिशत अनुदान देने के प्रस्ताव पर हाल में होने वाली कैबिनेट में फैसला लिए जाने की संभावना है। गढ़वा में पुलिस ग्रामीणों के बीच हुई मारपीट। Jharkhand के गढ़वा जिले में न्यायालय के आदेश के बाद दखल करने पहुँचे प्रशासन और दूसरे पक्ष के लोगों के बीच जमीन की मापी के दौरान हिंसक झड़प हो गई। इस दौरान तीन पुलिस जवान सहित चार लोग घायल हो गए। घटना रमना अंचल के बहियार खुर्द की है। बताया जा रहा है कि प्रेमनाथ उरांव और हरिहर उरांव के बीच चल रहे भूमि विवाद में न्यायालय का फैसला प्रेमनाथ उरांव के पक्ष में आने के बाद प्रशासन दखल देने के लिए पहुँचा था। दोनों पक्षों के बीच लगभग 20 एकड़ भूमि का विवाद बताया जा रहा है। हरिहर उरांव का कहना है कि मामला न्यायालय में है। जमीन की मापी के दौरान पुलिस प्रशासन के और दूसरे पक्ष के लोग में झड़प होने लगी। देखते ही देखते बहियार मोड़ रणभूमि में तब्दील हो गया। मुख्यमंत्री ने Jharkhand आंदोलनकारी चिन्हितीकरण आयोग के सदस्यों के साथ की बैठक। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने बुधवार को Jharkhand मंत्रालय में Jharkhand आंदोलनकारी चिन्हितीकरण आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों के साथ बैठक की। मुख्यमंत्री ने बैठक में कहा है कि अलग Jharkhand राज्य का गठन होना एक बड़ी उपलब्धि थी। अलग Jharkhand राज्य की परिकल्पना को साकार करने के लिए हजारों की संख्या में आंदोलनकारियों ने अपने प्राणों की आहुति दी है। राज्य के विभिन्न रिसोर्स संपत्ति पर पहला अधिकार आंदोलनकारी अथवा उनके परिवार का होना चाहिए। मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया है कि अगले 15 से 20 दिनों के भीतर गांव-गांव पहुंचकर आंदोलनकारी तथा आंदोलनकारी परिवार के सदस्यों का चिन्हितीकरण कार्य पूरा करें। मुख्यमंत्री ने कहा है कि पूर्व की राज्य सरकारें आंदोलनकारियों की संख्या को घटाकर 25 से तीस हजार में समेटना चाहती थी। एनसीपी विधायक कमलेश ने सरकार का साथ छोड़ा। एनसीपी के हुसैनाबाद विधायक कमलेश कुमार सिंह ने Hemant सोरेन सरकार से समर्थन वापस ले लिया है। बुधवार को कमलेश कुमार सिंह ने राजभवन को समर्थन वापसी का पत्र भेज दिया। समर्थन वापसी के बाद Jharkhand सरकार को अब कुल उनचास विधायकों का समर्थन प्राप्त है। बता दें, कमलेश सिंह ने मुख्यमंत्री से कई बार हुसैनाबाद को जिला बनाने की मांग की। शरद पवार ने स्वयं इस मसले को लेकर सीएम से फोन पर बात की, लेकिन कोई पहल नहीं की गई। ऐसे में समर्थन वापस लेने के अलावा कोई विकल्प नहीं था।
Jharkhand के औद्योगिक क्षेत्र का होगा पुनर्निर्माण। राज्य में पहली बार सभी 10 औद्योगिक क्षेत्रों का पुनर्निर्माण करते हुए स्टेट ऑफ आर्ट के रूप में उसे विकसित किया जाएगा। जियाडा के अंतर्गत Ranchi, आदित्यपुर, संताल परगना प्रक्षेत्र के विभिन्न औद्योगिक क्षेत्रों में आधारभूत संरचना निर्माण के लिए पथ निर्माण विभाग की ओर से तैयार डीपीआर को मंजूरी दे दी गई। 10 डीपीआर को प्रशासनिक स्वीकृति मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में Jharkhand industrial area development authority के निदेशक मंडल की दसवीं बैठक में दी गई। बैठक प्रोजेक्ट भवन में बुधवार को हुई है। Ranchi में ट्रिपल आईटी के नए कैंपस का शिलान्यास करेंगे पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान ट्रिपल आईटी Ranchi के कांके स्थित सांगा में बन रहे नए परिसर का शिलान्यास होगा। प्रधानमंत्री 15 नवंबर को Jharkhand आ रहे हैं। वह भगवान बिरसा मुंडा के जन्मस्थली उलिहातू जाएंगे। वहां से प्रधानमंत्री विकसित भारत संकल्प यात्रा की शुरुआत करेंगे। इसी मौके पर प्रधानमंत्री ट्रिपल आईटी के नए परिसर का ऑनलाइन शिलान्यास करेंगे। इस आशय का पत्र पीएमओ की ओर से ट्रिपल आईटी प्रबंधन को बुधवार को प्राप्त हुआ है। वीसी से सहायक रजिस्ट्रार तक के पद रिक्त। राज्य की सभी स्टेट यूनिवर्सिटी में महत्वपूर्ण प्रशासनिक पद रिक्त हैं। कामकाज प्रभारी अधिकारियों के भरोसे चल रहा है। स्थिति यह है कि कुलपति से लेकर सहायक रजिस्ट्रार तक के पद रिक्त हैं। नतीजतन नामित पदाधिकारियों के भरोसे प्रशासनिक कामकाज का निष्पादन किया जा रहा है। ऐसे में शैक्षणिक गतिविधियों के विकास से संबंधित वित्तीय मामलों के कामकाज वरीय स्तर के पद रिक्त होने से बाधित हो रहे हैं। स्थिति यह है कि किसी भी विश्वविद्यालय में नैक से मान्यता प्राप्त करने से संबंधित कोई काम भी नहीं हो रहा है। महज दिखावे के लिए खाना आपूर्ति की जा रही है। Jharkhand मौसम में बदलाव, हल्की बारिश के आसार। राजधानी Ranchi समेत Jharkhand के मौसम में बदलाव आ रहा है। हवा के रुख में बदलाव आने से आसमान में बादल छा रहे हैं। शुक्रवार को राजधानी समेत राज्य के दक्षिणी भागों में हल्की बारिश होने की संभावना व्यक्त की गई। हालांकि 3 नवंबर के बाद बादल छट जाएंगे और मौसम साफ होने का अनुमान व्यक्त किया गया है। बादल छाने के कारण राज्य में न्यूनतम तापमान में 1 से 2 डिग्री की वृद्धि होगी। वहीं अधिकतम तापमान में करीब 1 डिग्री गिरावट आ सकती है। रिम्स से कैदी फरार मामले में 3 आरक्षी निलंबित। रिम्स से सोमवार देर रात इलाजरत कैदी सूरज मुंडा के फरार होने के मामले में सुरक्षा में तैनात आरक्षी चरण उरांव, मंगल उरांव व दिलीप कुमार सिंह को निलंबित कर दिया गया है। Ranchi एसएसपी ने बुधवार को इसका आदेश जारी किया। सदर डीएसपी की रिपोर्ट के आधार पर कार्रवाई की गई। इसमें कहा गया है कि कैदी की फरारी के वक्त तीनों में से एक भी कैदी के पास मौजूद नहीं थे।
चरण उरांव के बयान पर बरियातू थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई है। उसमें कहा गया है कि तीनों ने ड्यूटी का समय बांट लिया था। रात में वह सूरज के हाथ में हथकड़ी लगा बेड में फंसा दिया और सो चला गया। वहीं लौटा तो कैदी गायब मिला। Jharkhand के पर्यटन स्थल हुंडरू में कुत्तों का आतंक, छह को काटा। Jharkhand के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल हुंडरू फॉल में कुत्तों का जबरदस्त खौफ है। मंगलवार को कुत्तों ने छह पर्यटकों को काट कर घायल कर दिया। घायलों में एक महिला भी शामिल है। कुत्तों ने हुंडरू गांव में भी दर्जनों बकरियों पर हमला किया है। बता दें, हुंडरू और आसपास के लोगों का कहना है कि Ranchi नगर निगम डॉग स्क्वाड ने शहर की गलतियों से कुत्ते पकड़कर यहां छोड़ दिया। हुंडरू में पर्यटन सुरक्षा समिति के अध्यक्ष राजकिशोर प्रसाद कहते हैं कि कुत्तों के आतंक से यहां आने वाले सैलानी परेशान हैं। संथाल से शुरू होगा आपकी योजना आपकी सरकार की तीसरा चरण। आम लोगों की छोटी मोटी समस्या का समाधान के लिए Hemant सरकार एक बार फिर आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार के जरिए जनता के बीच जाने की तैयारी में है। सरकार का यह तीसरा अभियान होगा जिसमें राज्य भर में कैंप लगाकर जनता की समस्या का समाधान करने की कोशिश होगी। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन तीसरे चरण की शुरुआत 23 नवंबर को साहेबगंज के भोगनाडीह से करने वाले हैं। मुख्यमंत्री के द्वारा संथाल की धरती से आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार के तीसरे चरण की शुरुआत को अहम माना जा रहा है। जानकारी के मुताबिक इसकी औपचारिक घोषणा Jharkhand स्थापना दिवस के मौके पर आयोजित होने वाले कार्यक्रम के दौरान होगी। इधर मुख्यमंत्री के द्वारा राज्य के विभिन्न जिलों में होने वाले दौरे को ध्यान में रखते हुए प्रशासनिक तैयारी पूरी की जा रही है। पाँच लाख के इनामी नक्सली कमांडर पर एनआईए का शिकंजा। लोहरदगा लातेहार सीमा पर स्थित बुलबुल जंगल में नक्सलियों के विरुद्ध पिछले साल संचालित Jharkhand पुलिस व सीआरपीएफ के ऑपरेशन डबल बुल से संबंधित पूरे मामले की जांच कर रही राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने बड़ी कार्रवाई की है। एनआईए ने माओवादियों के फरार रीजनल कमांडर रविंद्र गांझू के घर की कुर्की जब्ती की है। रविंद्र गांझू पर Jharkhand सरकार ने पंद्रह लाख व एनआईए ने पाँच लाख रुपए का इनाम रखा है। उस पर राज्य के विभिन्न थानों में पचपन कांड दर्ज हैं। उसका आवास लातेहार जिला के चंदवा थाना क्षेत्र के हेसला मौजा बांछी टोला में है, जिसे एनआईए ने जब्त कर लिया है। धनबाद पुलिस ने प्रिंस खान गैंग के छोटू समेत सात को दबोचा। धनबाद के बैंक मोड़ में मोटर पार्ट्स व्यवसायी दीपक अग्रवाल पर गोली चलाने वाला छोटू समेत प्रिंस खान गैंग के सात अपराधियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर बड़ी सफलता हासिल की है। गिरफ्तारी के दौरान बदमाशों से पुलिस की मुठभेड़ भी हुई। हथियार छीनने के दौरान बदमाश छोटू के पैर में गोली लगी है। वहीं एक दरोगा नंदू पाल को हल्की चोटें आई है। दोनों अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है।
गिरफ्तार बदमाशों के पास से पाँच पिस्टल, सात कारतूस, तीन मोबाइल, दो बाइक, दो आधार कार्ड, डेबिट कार्ड और सिम कार्ड पुलिस ने बरामद किए हैं। एसएसपी संजीव कुमार ने बताया है कि बैंक बोर्ड में दीपक अग्रवाल पर गोली चलाने की घटना के बाद पुलिस पूरे जिले में हाई अलर्ट पर थी। साहेबगंज के दस हजार किसानों को मुफ्त में मिलेगा गेहूं का बीज। साहेबगंज जिले के करीब दस हजार किसानों को मुफ्त गेहूं, मक्का व सरसों का बीज व दवा मिलेगी। संकुल के तहत आने वाले किसानों को इसका लाभ मिलेगा। संकुल का चयन कृषि विभाग के प्रखंड स्तरीय अधिकारी व पंचायत प्रतिनिधि मिलकर करेंगे। किसानों को चिन्हित करने का काम शुरू हो चुका है। बिरसा फसल विस्तार योजना के तहत संकुल बनाकर खेती कराने का सरकार का उद्देश्य उपज बढ़ाना है। एक जगह एक समान खेती होने से कृषि विभाग के अधिकारी कर्मचारी समय समय पर उसका जायजा भी लेते हैं और जरूरी सुझाव देते हैं। इससे पैदावार में वृद्धि होती है। प्राइवेट नौकरी के नाम पर बेरोजगारों को धोखा दे रहे मुख्यमंत्री। भाजपा प्रदेश महामंत्री एवं सांसद आदित्य साहू ने मुख्यमंत्री द्वारा मेदिनीनगर में ऑफर लेटर वितरण पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि राज्य सरकार में आज लाखों पद खाली है। विद्यालयों में शिक्षक, कॉलेजों में प्रधानाध्यापक, अस्पताल में चिकित्सक और नर्स, सरकारी कार्यालयों में कर्मचारी नहीं है, लेकिन मुख्यमंत्री इससे ध्यान भटकाने के लिए ऑफर लेटर के नाम पर मुख्यमंत्री युवाओं को नौकरी देने का नाटक कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि प्रतिवर्ष पाँच लाख नौकरी नहीं तो बेरोजगारी भत्ता के बड़े वादे के साथ सत्ता पर बैठे हेमंत सोरेन अब चार साल बिताने पर बेरोजगारी भत्ता से भी कम मासिक राशि पर पत्र वितरण कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि ऐसे ऑफर लेटर वितरण कार्यक्रम के लिए मुख्यमंत्री जी करोड़ों रुपए विज्ञापनों पर खर्च कर रहे हैं। करोड़ों रुपए कार्यक्रम आयोजन करने में खर्च किए जा रहे हैं। धन्यवाद।